नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आपका भी bank account IDFC first bank के अंदर है और आपको IDFC first bank की ओर से इस प्रकार का मैसेज आता है कि आपको dear customer congrats you have unlock your first money credit limit of दो लाख तैंतीस हज़ार या फिर ऐसी लिमिट लिखी हो और IDFC first bank की ओर से आपको इस प्रकार का मैसेज आ रहा है, भले आपका अकाउंट हो चाहे ना हो, अगर ऐसा मैसेज आ रहा है तो दोस्तों ये क्या होता है IDFC first money credit limit, यानी कि IDFC first money क्या होता है, इसे आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं दो लाख तैंतीस हज़ार को, और ये क्या चीज़ है, आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। यदि आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। दोस्तों मैं उस प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. तो चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, मैं IDFC first bank का कस्टमर हूँ, मतलब मेरा बैंक खाता इसमें है। तो चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ और आपको अपना फर्स्ट मनी का जो ऑफर है, इसको बोलते हैं फर्स्ट मनी ऑफर, ठीक है। आपका ये फर्स्ट मनी का ऑफर है, आपको मैसेज में प्राप्त हुआ है, तो आपको अपने ऐप में आना है और ऐप में आने के बाद ऐप में आने के बाद में आपको यहाँ पर देखिए लोन्स, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जैसे आप लोन्स पे क्लिक करते हो, यहाँ पर दोस्तों लोन पे क्लिक करने के बाद आपके पास जो भी लोन का ऑफर होगा सब यहाँ पे शो कर देगा। IDFC first bank का जो ऐप आता है, तो ये देखो, एक तो है पे लेटर का, ये आपको फ्लिपकार्ट के अंदर देखिए आपको पे लेटर की लिमिट मिलती है, वो IDFC first bank ही प्रोवाइड कराता है फ्लिपकार्ट से, मतलब हाथ मिलाकर, मतलब दोनों मिलकर ही काम करते हैं। तो हमें पचास हज़ार की लिमिट तो मिली हुई है वहाँ पे, तो इससे हमें कोई मतलब, लेकिन हमें यहाँ पे एक फर्स्ट मनी का ऑफर मिला हुआ है। तो कुल मिलाकर जो हमें लिमिट मिली थी दो लाख तैंतीस हज़ार की, दोस्तों यहाँ पर आपको शो कर देगा। यदि आपको यहाँ पे शो नहीं कर रहा है और मैसेज भी आ रहा है कि आपको फर्स्ट मनी का इतने लाख का ऑफर मिल रहा है और आप उसे अपने ऐप में जाके एक्टिवेट करा सकते हो, और यहाँ पे कुछ वो ऑप्शन नहीं आ रहा है फर्स्ट मनी का, तो आपको कस्टमर केयर को कॉल लगाना है और कहना है कि मुझे फर्स्ट मनी की मतलब जो मुझे लिमिट मिली है उसमें से पाँच हज़ार या फिर दस हज़ार लोन चाहिए, मतलब जानबूझ के एक्टिवेट कराने के लिए, क्योंकि आपको एक्टिवेट कराना है तो आपको लोन लेना पड़ेगा। और आप उसकी Emai क्या कहते हैं, दो महीने के तीन महीने जितनी कराना चाहो करा लो, ये बहुत आसान है। अब मान लो मैं आपको ऑफलाइन तरीका बता रहा हूँ, यदि यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तब तो आप जैसे मतलब ऐसे बोलोगे, यदि वो आपका ऑनलाइन प्रोसेस कर देते हैं खुद कस्टमर केयर वाले, तो आपको यहाँ पे शो करने शुरू कर देगा। और ऐसी यदि ऐसा हुआ कि आपकी केवाईसी की प्रॉब्लम आती है तो आपको ऑफलाइन एक एजेंट आता है घर पे, मेरे साथ ऐसा ही हुआ था ऑफलाइन, मेरे को मतलब मेरे यहाँ पे शो नहीं कर रहा था, तो एजेंट घर पे आया और मेरी केवाईसी करे गया। केवाईसी करने के बाद में मैंने उनको जानबूझ के बोला कि मुझे दस हज़ार का यहाँ लोन चाहिए, इसको एक्टिवेट कराने के लिए, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही मतलब फ़ायदेमंद चीज़ है। और फ़ायदेमंद कैसे अभी आपको बताऊँगा। अब जैसे एक प्रकार से क्रेडिट क्रेडिट कार्ड जो होता है ना उसकी तरह ही है, बस ये एक लोन मिल जाता है और क्रेडिट कार्ड में क्या होता है कि आपको अगले महीने आपको पे करना होता है सारे रुपये। हालांकि क्रेडिट कार्ड में भी होता है कि आप Emai बनवा लो, लेकिन ये आपको बहुत ही किफ़ायती रहेगा। तो क्या हुआ कि मेरे ऑफलाइन आया और केवाईसी करे गया और दस हज़ार के रुपये मतलब मैंने कराए थे कि लेना है मुझे, तो वो दस हज़ार रुपये मेरे खाते में आ गए। और ई एम एस है जो मेरे को दो लाख तैंतीस हज़ार की लिमिट मिली थी, देखिए दो लाख तैंतीस हज़ार की लिमिट मिली थी, जिसमें से मैंने दस हज़ार की मतलब क्या कहते हैं लोन ले लिया। तो अभी पाँच हज़ार और Emai पे करना है, बाकी का पाँच हज़ार मैंने पे कर दिया है, ठीक है। तो सब जोड़ोगे दो लाख तैंतीस हज़ार हो जाएगा। अब केवल पाँच हज़ार बाकी है, बाकी एक पाँच हज़ार मैंने भर दिया है। तो तो यहाँ पे यदि शो नहीं कर रहा तब तो आप कस्टमर केयर को कॉल के कॉल करके आप सारी बात उनको रखेंगे तो समझ जाएंगे। और यहाँ पे यदि शो कर रहा है तो अच्छी बात है, आपको आना है और यहाँ पे क्लिक करना है सी डिटेल्स पे। और सी डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद देखो मैं दिखा रहा टोटल लिमिट दो लाख तैंतीस हज़ार, जिसमें से मैंने अभी दस हज़ार रुपये का लोन लिया था इसको एक्टिवेट कराने के लिए, क्योंकि दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट था, मुझे एक्टिवेट करना इसको आवश्यक था। अब यहाँ पे देखिए एक Emai मैंने भर दी है और एक Emai अगली जो है सात मई को जाने वाली है। जब ये भी Emai चली जाएगी तो दो लाख सत्ताईस हज़ार में इसको पाँच हज़ार प्लस कर दिया जाएगा और मेरी लिमिट वापस दो लाख तेईस हज़ार हो जाएगी। मतलब एक प्रकार से क्रेडिट कार्ड है। इसका फ़ायदा ये है दोस्तों कि आप जब चाहो तब इससे लोन ले सकते हो। जैसे मान लो मैंने दस हज़ार का लोन ले रखा है ना, मेरा लोन अभी सात मई को ख़त्म हो जाएगा। सात मई अगले जस्ट अगले महीने का मैंने दो महीने का मतलब मतलब करवाया था, दो महीने में भरने के लिए जानबूझ के, ताकि इसको एक्टिवेट करा सक कराया सके। अब मैंने अगले महीने में भर देना है, उसके बाद चाहूँ फिर से लोन लेना इसे तो दस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख, दो लाख तैंतीस हज़ार, पूरा मतलब जितनी लिमिट है ना उस लिमिट तक मैं आराम से लोन ले सकता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों सबसे खास बात यह है कि आप जब चाहो तब लोन ले सकते हो, पेपरलेस के मतलब बिल्कुल बहुत कम समय लगता है। और इसके जानकारी लेनी है तो आप देखो यहाँ पे, और यहाँ पे देखो दोस्तों आप जो भी लोन लेते हो, आप यदि फोर क्लोज कराना चाहो, फोर क्लोज मतलब कि जब चाहो पूरा पैसा भरना चाहो लोन का, कि मुझे भाई तीन महीने की Emai मैंने करवाई थी, छः महीने की Emai करवाई थी, तो मैंने दो महीने भर दिए और मैं चाहता हूँ तीसरे महीने पूरा पैसा भर देना। तो बाकी जो बैंक है फिर बाकी जो भी लोग हैं वो क्या करते हैं, फोर क्लोज का चार्ज लेते हैं कि आप चार परसेंट मतलब चार्ज दो कि आप ए, मतलब दस हज़ार रुपये भरने हैं, पूरा फोर क्लोज का बाकी है, मतलब पूरे लिमिट अभी मान लीजिए दस हज़ार बाकी है भरना, उसकी आप हज़ार रुपये की Emai बनवाए हो तो आपको पूरा दस हज़ार यदि भरना है तो आपको कुछ चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन इसमें सिस्टम क्या है कि आप कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा, बिल्कुल जीरो चार्ज लगेगा, आप पूरा पैसा भर दो, कोई दिक्कत नहीं, फोर क्लोज अमाउंट। अब देखो इसमें पैसे लेने के लिए क्या करना होगा, गेट मोर पे क्लिक करो, आपको जो भी लेना है। तो इसकी खास खासियत क्या है वो अभी आपको जो खासियत पता करने के लिए आपको अभी यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे मुझे शो करेगा। देखो दो प्रकार के लोन होते हैं, एक तो पर्सनल लोन होता है, एक फर्स्ट मनी। ये IDFC first bank की तरफ से एक नया सिस्टम है, जिसमें क्या है, इसको लेने में दो से तीन दिन लगते हैं पर्सनल लोन को, लेकिन फर्स्ट मनी को लेने में मात्र पाँच मिनट लगता है यदि आपकी केवाईसी अच्छी है तो। और नंबर ऑफ ड्रॉ डाउन मतलब आप एक बार इसको ले सकते हो पर्सनल लोन को, और इसमें क्या है कई बार आप ले सकते हो, एक बार भरा दस हज़ार भरा, फिर अगली बार से फिर से ले लिया, मतलब मतलब ये बिल्कुल क्रेडिट कार्ड की तरह है, आप जब चाहो तब ले सकते हो जब आपका काम पड़ा। उसके बाद प्री पेमेंट फीस, यानी कि आप चाहते हो कि आपका पूरा पैसा भर दो एक बार में, तो चार से पाँच परसेंट का out and outstanding principal fees लगती है, लेकिन इसमें जीरो लगता है, पूरा पैसा भर दो कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। और प्री पेमेंट ओपन आफ्टर यहाँ पे बारह मंथ फ्रॉम होता है, लेकिन इसमें एनी टाइम कहीं भी आप प्री पेमेंट को ओपन आफ्टर कर सकते हो। अब यहाँ पे हम इसको कट करते हैं। अब यहाँ पे देखो जैसे कि अभी मेरे पास जो लिमिट है दो लाख सत्ताईस हज़ार आठ सौ इकहत्तर की, और एक बार मेरा जो लोन क्लोज हो जाएगा तो मैं चाहूँगा तो इसमें से और ले सकता हूँ। अब ऐसे यहाँ पे देखो, मतलब मान लो मुझे लेना है यहाँ पर पचास हज़ार का, इसमें से मुझे क्या है पचास हज़ार लेने हैं, ठीक है। तो यहाँ पचास हज़ार मैं कर लेता हूँ एक बार। अब पचास हज़ार यहाँ अमाउंट मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है कि अब यहाँ पे क्या है, अब देखो यहाँ पचास हज़ार मैंने कर दिया। अब कितने महीने में इसको भरना चाहता हूँ तो मैं अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकता हूँ, तीन महीना, छः महीना, नौ महीना, बारह महीना। तो यहाँ पर मैं इसको कर लेता हूँ। यही दोस्तों हम बारह महीने में इसको पे करना चाहें तो हमें चार हज़ार सात सौ सात रुपये की जो है वो आएगी ई एम आई, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। उसके बाद कह रहा है कि कितने तारीख की ई एम आई आपको देनी है, तो आप अपने हिसाब से कस्टम डेट सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे ऑलरेडी तीन तारीख दिखा रहा है तो मैं चाहूँगा अपने मन से सेलेक्ट करना, तीन चार पाँच, कुल मिला के सात तारीख आठ तारीख तक आप किसी भी डेट को सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मान लीजिए हम पाँच तारीख कर देते, चार तारीख कर देते हैं, हम प्रोसीड पे क्लिक कर देते हैं। और यहाँ पे क्या होगा, हम यहाँ पे करेंगे प्रोसीड पे क्लिक। अब जैसे हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो हमें अपनी लोन की पूरी डिटेल आ जाएगी। अब यहाँ पर देखो क्या करना है, आपको लोन की डिटेल में दिखा रहा है कि आपके टोटल अमाउंट अप्लाइड आपने पचास हज़ार किया, इसमें प्रोसेसिंग फीस दो percent plus include GST है, तो एक हज़ार रुपये आपको देना पड़ेगा, मतलब जीएसटी चार्ज और प्रोसेसिंग फीस में वही एक हज़ार आपको आपके लोन के अंदर ही मिल के आएगा। तो यहाँ पर कुल मिला के इक्यावन हज़ार ये आपको देंगे, इसमें से आपकी Emai बनती है चार हज़ार सात सौ दस रुपये की। ई एम आई स्टार्ट होगी इतने तारीख से, ये आपको डेट सेलेक्ट कर दिखा देगा ऑटोमेटिक, और आपकी बारह महीने की होने वाली है। और यहाँ पे देखो सबसे खास बात इसकी ये है कि मंथली रिड्यूसिंग रेट उन्नीस परसेंट। कहने का अर्थ है कि रिड्यूसिंग इंटरेस्ट रेट जो होता है ना वो अलग रूप से होता है। देखिए दो प्रकार के इंटरेस्ट रेट होते हैं। एक तो आपसे कहा जाता है कि आपसे मतलब बारह परसेंट की इंटरेस्ट रेट लिया जाएगा, वो प्रत्येक ई एम आई पे पूरे पैसे पर आपके मतलब क्या कहते हैं बारह परसेंट लगता है। जैसे मान लीजिए आपने अब यहाँ पे दोस्तों देखिए मंथली रिड्यूसिंग इंटरेस्ट रेट का अर्थ ये होता है, मान लीजिए मैंने पचास हज़ार का अमाउंट क्या कहते हैं लोन लिया। अब यदि देखो दूसरे बैंक वाले जो देते हैं कि जैसे मान लीजिए उन्होंने दिया बारह परसेंट का इंटरेस्ट रेट, तो बारह परसेंट का इंटरेस्ट रेट क्या होता है कि आप यदि पहले महीने में अपनी ई एम आई भर देते हो सैंतालीस, मान लीजिए पाँच हज़ार आपने रुपये भर दिए तो पीछे कितने पैंतालीस हज़ार बचा, ठीक है। तो वापस आपने भर दिए पाँच हज़ार अगले महीने तो कितना बचा, मात्र चालीस हज़ार बचा। तो कहने करती है कि ये बार बार दूसरे मतलब बैंक वाले बारह परसेंट पूरे पचास हज़ार पे लेंगे, मतलब पचास हज़ार के ऊपर जितना इंटरेस्ट रेट बनता है बारह परसेंट के हिसाब से उतना लेंगे। लेकिन रिड्यूसिंग रेट में ये होता है कि आपका यदि पचास हज़ार अमाउंट है और आपने पहले महीने पाँच हज़ार भर दिया किस्त, दूसरे महीने पाँच हज़ार किस्त भर दिया, तो आपका जो इंटरेस्ट रेट लगने वाला है वो केवल आपके आउटस्टैंडिंग बैलेंस पे लगेगा, मतलब कितना केवल लोन बचा है उस पर केवल इंटरेस्ट लगेगा। जैसे पहली ई एम आई पे पचास हज़ार पे आपके पूरा मतलब पचास हज़ार पे लगेगा, फिर अगले ई एम आई पाँच हज़ार आपने भर दिया तो मात्र पैंतालीस हज़ार बचा, तो पैंतालीस हज़ार पे इंटरेस्ट लगेगा। फिर आपने पाँच हज़ार भर दिया तो मात्र चालीस हज़ार बचा, तो चालीस हज़ार पे इंटरेस्ट रेट लगेगा, ठीक है। मतलब केवल पचास हज़ार को टारगेट करके इंटरेस्ट रेट नहीं लिया जाएगा। तो केवल ये होता है रिड्यूसिंग रेट, यानी कि घटता जाता है, जितनी ई एम आई घटती जा भरते जाओगे अमाउंट घटता जाएगा, ये पचास हज़ार वाला जैसे जैसे आप भरते जाओगे तो अमाउंट घटता जाएगा और धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट रेट भी घटता जाएगा, ठीक है। उसको बोलते हैं ये मतलब रिड्यूसिंग रेट, ठीक।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखिए सब कुछ समझ लेना है। उसके बाद आपका यहाँ बैंक दिखा देगा कि इस बैंक के अंदर आपका पैसा आने वाला है। ये मेरा IDFC first bank का ही अकाउंट है। उसके बाद यहाँ जीरो फीस ये सब कुछ दिखा रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे वेरीफाइड एंड गेट मनी पर जैसे आप क्लिक करोगे एक ओटीपी आएगी, ओटीपी जैसे भरोगे आपका पैसा है कुछ मिनट के अंदर आपके खाते में भेज दिया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यही है IDFC first money का स्मार्ट लोन, ठीक है, जो बहुत ही अच्छा है। आप जब चाहो तब आपके पास ये लिमिट रहती है और आप उसमें से लोन ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये लोन का सिस्टम यहाँ दिखाया जा रहा है। तो आपको जब भी आवश्यकता लगे आप इस लिमिट के अंदर से जब जाओ जितना चाहो उतना लोन ले सकते हो इस लिमिट के अंदर ही, मतलब दो लाख तैंतीस हज़ार मेरी लिमिट थी। तो आपको यहाँ पे जो भी लिमिट दिखाई दे रही है इस लिमिट में से जब चाहो आप आराम से लोन ले सकते हो। उस लोन को भरो, उसके बाद वापस से लोन ले लो। तो ये बहुत अच्छा है, आपको यहाँ पे लिमिट रहेगी, आप जब मन कर पैसा निकालो वापस भर दो, आपका काम कर लो। तो काफ़ी अच्छा है। इसको एक्टिवेट कराने के लिए मात्र मैंने मतलब मैंने दस हज़ार का लोन लिया ताकि एक्टिवेट हो जाए और मेरा जब भी काम पड़े मैं इसमें से ले लूँ। हालांकि मैं लिया था नहीं हूँ कभी लोन, लेकिन यहाँ पे बहुत अच्छा है फर्स्ट मनी का स्मार्ट लोन, आप इसे एक्टिवेट करा लीजिए जब भी आपको ये मौका मिले। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये वीडियो, आपको IDFC first money का स्मार्ट लोन जो है, फर्स्ट मनी स्मार्ट लोन, ये आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इससे रिलेटेड जो भी आपके मन में कोई क्वेश्चन या फिर कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। बाकी दोस्तों आपको जानकारी वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।